हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे ओप्पो डिवाइस के गूगल असिस्टेंट के बारे में। अगर आप लोग गूगल असिस्टेंट को यूज़ करना चाहते हैं अपने ओप्पो के डिवाइस में और इनेबल करना चाहते हैं तो आप लोग इस वीडियो के साथ बने रहे। तो चलिए वीडियो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लोग अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करें एंड मैं आप लोग को बता दूँगा अगर आप लोग अपने फ़ोन की होम बटन को भी प्रेस करके रखते तो यहाँ पे आप लोग का जो अगर आप लोग के पास colour O S six and colour O S seven का डिवाइस है तो यहाँ पे आप लोग होम बटन को प्रेस करके रखें, होल्ड करके रखें, आप लोग के फ़ोन में गूगल असिस्टेंस ओपन हो जाएगा। एंड यहाँ पे अगर आप लोग को कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो सिंपली आप लोग क्या करें, कॉन्वीनियंस टूल्स पे क्लिक करें और यहाँ पे आप लोग को जो वेक, यहाँ पे आप लोग को ऊपर में ही ऑप्शन मिल जाएगा wake Google assistant with power button. तो यहाँ पे आप लोग इसको ऑन कर लीजिएगा इस ऑप्शन को। जैसे ही आप लोग इस ऑप्शन को ऑन कर दे, आप लोग के फ़ोन में power button press Google assistant यहाँ पे ओपन हो जाता है। ओके, फिनिश टाइप से आप लोग अपने फ़ोन में गूगल असिस्टेंट ओपन कर सकते हैं। ज़्यादा सिस्टम के लिए आप लोग अपने फ़ोन में सर्च करें और यहाँ पे आप लोग लिख सकते हैं गूगल असिस्टेंट। अगर आप लोग को वहाँ पे ऑप्शन नहीं मिल रहा, सिंपली आप लोग गूगल ही सर्च करेंगे तो यहाँ पे आप लोग को जो है नीचे में गूगल असिस्टेंट के यहाँ पे ऑप्शन मिल जाते हैं। जैसे मैं आप लोग को बताना चाहूँ, यहाँ पे गूगल असिस्टेंट ऑप्शन आ जाता है, सिंपली इस पर क्लिक करें और यहाँ पे आप लोग को अपना डाटा ऑन कर लेना। जैसे आप लोग डाटा ऑन करेंगे यहाँ पे आप लोगों का गूगल असिस्टेंट जो रहेगा ओपन हो जाता है। इस टाइप से आप लोग अपने ओप्पो के किसी भी मॉडल के डिवाइस में जो है गूगल असिस्टेंट ओपन कर सकते हैं। एंड गाइस, मैं आप लोग को और कुछ बताना चाहूँ, अगर आप लोग के पास कलर ओ एस थ्री के डिवाइस है तो हो सकता है उसमें आप लोगों को कुछ प्रॉब्लम जाए, क्योंकि मैं पहले भी कलर ओ एस थ्री का डिवाइस यूज़ कर रहा था, उसमें मुझे गूगल असिस्टेंट नहीं मिला था। तो आप लोग के पास अगर कलर ओ एस थ्री का यूज़ करें फ़ोन तो उसमें अगर गूगल असिस्टेंट नहीं है तो आप लोग निराश ना हो, क्योंकि उसमें जो है गूगल असिस्टेंट नहीं दिया गया है। एंड हो सकता है अगर आप लोग कमेंट्स करें ज़्यादा कि भाई हमारे फ़ोन में गूगल असिस्टेंट नहीं है, आप लोग कमेंट्स करें, हो सकता है मैं कुछ आप लोगों को ट्रिक बता के जो है गूगल असिस्टेंट इनेबल करा दूँ अपने फ़ोन में। उम्मीद करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.